सौर मंडल के सवी ग्रहों में पृत्वी ही एक ऐसा ग्रह है जहां जीवन संभव है इसलिए कहा जाता है कि धर्ती स्वर्ग है पृत्वी पर अर्ब सालों से पेड़ पौदे और जीव जन्तु फुलते फलते आ रहे हैं पृत्वी स्वर्ग से न जादा दूर है न जादा करीब है यही एक कारण है जिसकी वज़े से आज हम पृत्वी पर जिन्दा है तो आए जानते हैं पृत्वी से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग सेक्ट पृत्वी का निर्मान लगभग 4.54 अरव साल पहले हुआ था और पृत्वी को लेकर व्यज्ञानिकों का अनुमान है कि इस ग्रह पर लगभग 4.01 वर्ष पहले जीवन का अस्तिवत आरंब हुआ सौर मंडल में धर्ती ही एक ऐसा अकेला ग्रह है जहाँ पर पानी तीनों एवस्थाओं में मोजूद है द्रव, गैस और ठोस पृत्वी अपने अक्ष पर 23 घंटे 56 मिनट और 4 सेकेंड में एक चक्कर पूरा करती है जिससे दिन और रात होते हैं कि आप जानते हैं पिछले 40 सालों में धर्ती से 40 प्रतीशत जंगली जानवर खतम हो चुके हैं सूरी की उर्जा का कुछ भाग पृत्वी और समुद्र की सतर से टकरा कर वायू मंडल में बदल जाता है हर साल धर्ती पर करीब 5 लाग भुकम पाते हैं जिसमें से केवल 1 लाग भुकम भी महसूस किये जाते हैं और 100 भुकम ऐसे होते हैं जो विनाश फैलाते हैं बाकी भुकम बहुत छोटे होते हैं जिनका पता भी नहीं चल पाता है समुंद्र तल से प्रिथवी की सबसे अधिक उचाई माउंट एवरेस्ट की है जो की 8848 मीटर की है यदि अंत्रिक से प्रिथवी को देखा जाए तो प्रिथवी एक नीले रंग के तारे के जैसे प्रतीत होती है इसका कारण प्रिथवी पर मुझूद पानी है क्या आप जानते हैं कि प्रिथवी के पास एक मात्र प्राकृतिक उग्र है जिसका नाम चंद्रमा है आपकी जानकारी के लिए बता दूकि ब्रिश्पति ग्रप पर सर सर चंद्रमा है प्रित्वी के चंदर्मा का त्रिजया 1738 किलो मिटर की है जो कि सौर मंडल का पांचवा सबसे बड़ा चंदर्मा है क्या आप जानते हैं कि इंदर धनुष गोल होता है लेकिन जमीन से ये हमें केवल आधा ही दिखाई देता है परन्तु अगर हवाई जहाद से इंदर धनुष को देखा जाए तो ये पूरा गोल दिखाई देगा प्रित्वी की पहली परत का निर्मान सिलिकॉन और अलमोनियम धातु से हुआ है क्रुबेरा धर्ती की सबसे गहरी गुफा है जिसकी गहराई 2197 मीटर की है प्रित्वी की सभी चार परतों में सबसे मोटी परत धातु की होती है जो 2900 किलोमेटर मोटी है और सबसे पतली परत करस्ट की है जो प्रित्वी की सत्य से औसतन 30 किलोमेटर की गहराई पर है प्रित्वी के वायू मंडल में ओजोन परत पाई जाती है जो इसे सूरज की सक्ति साली और हानी कारक यूवी किर्णों से हमें बचाती है जिवक्ष्म इस बात को प्रमानित करता है कि मचलियां तिरपन करोड साल पहले भी मौजूद थी क्या आप जानते हैं कि प्रित्वी पर हर चार साल में एक लिपियर क्यों होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रित्वी पर एक वर्स ठीक 365 दिन नहीं बलकि 365.25 दिन का होता है ये अतिरिक्स 0.25 दिन हर चार साल में फरवरी के महीने में आता है नील नदी प्रिथवी की सबसे लंबी नदी है जो बुरंडी में अपने शुरोद के 6695 किलोमीटर दूर भूम मध सागर में फैली हुई है हाला कि एमेजोन नदी पानी स्टोरेज के मामले में दुनिया की सबसे बड़ी नदी है धर्ती पर हर घंटे 760 बार बिजली गिरती है प्रिथवी के वायू मंडल और बाहरी अंत्रिक्ष के बीच की सीमा को कर्मन रेखा के रूप में जाना जाता है यह सीमा प्रिथवी के समुद्र स्तर से 100 किलोमीटर की दूरी पैस्ती थै यह सीमा को पार करने वाले लोगों को अंत्रिक्ष यातरी कहा जाता है धर्ती की घुर्णन्द गती हर साल 17 मिली सेकंड धीमी होती आ रही है अर्थात डानासोर के समय पर धर्ती में सम एक दिन 22 घंटे का हुआ करता था इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंट्स अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तिल देन गुड़ बाई